डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका makeiteasy के इस प्लेटफॉर्म पे। बच्चों आज का जो क्वेश्चन है काफी जबरदस्त और काफी बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन की तरफ सीधा। The mathematical technique for finding the best use of limited resources in an optimum manner is called, ठीक है। मतलब वो एक मैथमेटिकल टेक्निक होनी चाहिए। पहली शर्त क्या है? पहली शर्त क्या है कि वो मैथमेटिकल टेक्निक आपकी होनी चाहिए, ठीक है। और उसका क्या है, अगर आपके पास लिमिटेड रिसोर्सेज है उनका ऑप्टिमम मैनर में अगर आपको बेस्ट यूज करना है तब आप कौन सा मैथमेटिकल टूल या मैथमेटिकल टेक्निक आप अप्लाई करेंगे। Linear programming, network analysis, queuing theory, none of the. सबसे पहले अगर मैं बात करूं क्यूइंग थ्योरी की, तो क्यूइंग थ्योरी बेटा क्यू लेंथ के बारे में बताता है, इस बारे में कुछ नहीं बताता है। नेटवर्क एनालिसिस जैसे सीपीएम पार्ट आपके नेटवर्क एनालिसिस होते हैं वो क्रिटिकल पाथ की बात करता है, ठीक है। लेकिन ऑब्वियसली वो नेटवर्क का मेथड है, मैथमेटिकल टूल वो भी नहीं है, ठीक है। अगर आप देखेंगे कि लीनियर जो प्रोग्रामिंग है, लीनियर प्रोग्रामिंग एक्चुअली में क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा हमने आपके लिए यहाँ पे कुछ लिख के लाए हैं, आप चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट खींच के इसको देख सकते हैं, ठीक है। थोड़ी सी चीजें मैं पढ़ लेता हूँ। It is a mathematical technique. क्या है ये? मैथमेटिकल टेक्निक है। सबसे पहली बात जो पहली शर्त ये पूरी कर रहा है, ठीक है। Use to select the best choice among several alternatives, मतलब आपके पास बहुत सारे अल्टरनेटिव है, उनमें से कौन सा बेस्ट होगा ताकि आप जो आपके पास रिसोर्सेज है उनका बेस्ट यूज कर पाए। क्लियर है? तो मतलब ये आंसर बिल्कुल सही है आपका, लेकिन इसके बारे में थोड़ी सी और चीजें देख लेते हैं। When applicable to an industry, linear programming is used to find best use of the limited resources. बिल्कुल हमने क्लियर क्लियर लिखा हुआ है कि used to find best use, best use of limited resources of the industry, ठीक है। जब इंडस्ट्री में ये अप्लाई करते हैं हम लीनियर प्रोग्रामिंग, तो इसका जो यूज होता है वो, वो किस लिए होता है? Best use of limited resources का बेस्ट यूज करने के लिए, ठीक है। Of the industry is an optimum manner, ठीक है, इन एन ऑप्टिमम मैनर, ये भी लिखा हुआ है ऑप्टिमम मैनर में, बिल्कुल जो हमने वहां क्वेश्चन में देखा वो एज it is यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। अब टू अचीव द, अब यहाँ पे क्या है, मैक्सिमम और मिनिमम इसने लिखा हुआ है, इसका क्या मतलब है? To achieve the industry objectives which may be maximum overall, maximum किस टर्म में होगा? ओवरऑल प्रॉफिट के टर्म्स में मैक्सिमम और ओवरऑल कॉस्ट के टर्म में मिनिमम, मतलब कॉस्ट आपकी मिनिमम आनी चाहिए, ओवरऑल प्रॉफिट आपका मैक्सिमम आना चाहिए, तभी आप उसको बेस्ट, आप हम मानेंगे कि आपने जो रिसोर्सेज है लिमिटेड रिसोर्सेज उनका आपने बेस्ट यूज किया है, ठीक है। क्या क्या चीजें हैं इसमें देखते हैं, एप्लीकेशंस क्या क्या हैं इसकी। Such optimization problems arise when many a time in production system engineering, जैसे while deciding about the optimum product mix mix during resource allocation in a plant where demand exceeds capacity, जिसको हम बोलते हैं प्रोडक्ट मिक्स प्रॉब्लम। इसके अलावा आपकी आती है ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम आती है इसमें, जिसमें हम डिसाइड करते हैं about the optimum location of a proposed, कोई प्रपोज्ड प्लांट है उसके ऑप्टिमम लोकेशन क्या होनी चाहिए, उसके लिए हम ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम यूज करते हैं। लीनियर प्रोग्राम के अंदर ये सारी चीजें आती है, ठीक है। फिर क्या है, deciding about the optimum assignment of jobs to machines, मतलब किस जॉब को कौन सा मशीन कब देना है, ये सारा असाइनमेंट प्रॉब्लम आपको बताता है, ठीक है। ट्रांस प्रोडक्ट मिक्स प्रॉब्लम हो गया, ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम हो गया, असाइनमेंट प्रॉब्लम हो गया, तो ये सारी चीजें इसके अंदर, इस लीनियर प्रोग्रामिंग के अंदर सारी आती है, ठीक है। अब इनके लिए मेथड जो होते होते हैं, मेथड या तो आपका ग्राफिकल मेथड होता है, दूसरा क्या होता है सिंप्लेक्स, एक ग्राफिकल मेथड होता है, एक होता है सिंप्लेक्स मेथड होता है, एक होता है इंडेक्स डिस्ट्रीब्यूशन, एक होता है मॉडिफाइड डिस्ट्रीब्यूशन जिसको हम मोदी मेथड कहते हैं, ठीक है। और जो फर्स्ट टू है ग्राफिकल और सिंप्लेक्स, इनको कॉमनली ये यूज होते हैं, ठीक है। तो सीधा सीधा हो गया कि मैथमेटिकल एक आपका टेक्निक है जिसका क्या यूज होता है कि Limited Resources का ऑप्टिमम मैनर में बेस्ट यूज करने के लिए इसका यूज होता है। तो क्या हो जाएगा आपका सही आंसर जो आपका ये हो जाएगा ऑप्शन ए, जो कि लीनियर प्रोग्रामिंग है। क्लियर है? It is a mathematical, mathematical technique, mathematical technique है for finding the best use of limited resources in an optimum manner. Clear हो गया बात? तो ये आपका क्या हो जाएगा, लीनियर प्रोग्राम में आपका सही आंसर आ जाएगा। तो चलिए बच्चों, अगर आपको ये सेशन पसंद आया हो तो सेशन को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि हमारी इस तरह के हर इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you so much for watching this video.